स्वास्थ और सौंधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को प्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंधरी में आपका एक बर सिरसे स्वागत है आज हम इस वीडियो में घर पर गुलाबचल बनाने की वीडिय के बारे में बात करेंगे गुलाबचल एक प्राकृतिक सौंधरी प्रसादन है जिसका इस्तिमाल प्राचीन काल से ही खुबसूर्ति को निखाडने के लिए किया जाता रहा है गुलाबचल का नियमित इस्तिमाल करने से पचा संबन्दी सारी समस्यां दूर हो जाती है गुलाब जल में एंटी आक्सिडेंट और एंटी इंफलिमेंटरी गुम पाई जाते हैं जो चेहरे की निखार को बढ़ाने में काफी मदद करता है वैजे तो बाजार में कई ब्रैंड्स के गुलाब जल मौजूद है लेकिन हम इस वीडियो में घर पर गुलाब से शुत गुलाब जल बनाने के बारे में जानेंगे जो शुत होने के साथ साथ आपकी त्वचा के लिए ज्यादा नावदायक सावित होगा तो फिर घर पर गुलाब जल बनाने की विदी के बारे में जाने के लिए बने रहे हैं इस वीडियो के साथ गुलाब जल बनाने के लिए सबसे पहले 20 से 25 गुलाब का फुल ले ले अब इन फुलों को साफ पानी से अच्छी तरह से धो ले इसके बाद गुलाब के फुलों को तोड कर उनके पंखुडियों को अलग कर ले अब एक पतिला ले ले अब पतिले में गुलाब के सारी पंखुडियों को डाल कर 2 से 3 गिलास पानी डाल दे इसके बार गैस ओन करके इसे धीनी आज़ पर 15-20 मिनट तक पकने के लिए छोड़ दे जब गुलाब के पंखुरियों का रंग सफेद हो जाए तब गैस बन कर दे और पतीले को गैस से उतार कर ठंडा होने के लिए रख दे जब पानी पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसे एक छनी की साहिता से किसी कंटेनर में चान कर रख ले इसे आप स्प्रे बोतल में भी रख सकते हैं अब यह गुलाब जल इस्तमाल में लाने के लिए पूरी तरह से तयार हो चुका है गुलाब जल को टोनर के तॉर्ड पर भी इस्तमाल किया जा सकता है नियमित रूप से गुलाब जल को त्वचा पर लगाने से त्वचा में कसावाता है गुलाब जल में एंटी आक्सिडेन और एंटी इंफ्लेमेंटरी गुन पाये जाते हैं जो त्वचा को न सिर्फ हाइडरेट रखता है बलकि शहरे के निखान को बढ़ाने में भी मदद करता है गुलाब जल के तासे ठंडी होती है जिस वज़ा से ये संबंड होने पर त्वचा को ठंड़क पहुचाता है गुलाब जल का इस्तमाल मेकप रिमूवर के तौर भी किया जाता है तो फिर आज आपने इस वीडियो में घर पर शुद्ध गुलाब जल बनाने के तरीके के बारे में जाना आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवशी ही पसंद आया होगा हमारे नएने स्वास्ते और संदरी संबंदी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कर ले तदा हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नएने जानकारिया आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद